नवाश्कार मेरे आज का जो सेशन हो क्लास 9 में जो बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं और उनकी पैरेंट्स के लिए सेशन है और बच्चों से बात कर चुका हूँ लेकिन सब पैरेंट्स के एक साथ एकटा करना मुश्किल था इसलिए मैं नाइन का जो सेशन है जो सेशन हर बच्चे की जो स्कता की चा में मिशार्त आज क्लास 9 के खतम हो चुका हो अप्रेल 2023 में उस बच्चे का 10th स्टारट हो चुका होगा सुप्रेοι मार्स 2024 में उस बच्चे का 10th भी खतम हो चुका होगा और अगर अप्रेल 2024 की बात करते हुए 11th स्टार्ट हो चुका होगा मार्स 2025 की बात करते हुए 11th खतम हो चुका होगा और अगर अगर अप्रेल 2025 की बात करते हुए 12th स्टार्ट हो चुका होगा और अगर में अप्रेल, मार्स दोजाथ 26 की बात कर रहें तो यहाँ पर आता है थे बच्चे का 12 का बोड खतम हो चुका होगा, हाला कि इससे पहले एक और बहुत इंपोर्टन टाइम लाइन है बच्चे की, वह है कि जनवरी में उस बच्चे का J-E-Main का एक्जाम आएगा यहाँ पर, जनवरी 26 का असपास, और फिर मार्स में जब बोड का एक्जाम खतम हो जाएगा, उसकी बात तो बच्चे के बहुत स का इस बात है बट हेवीली लॉड handic ide यहां पर एक्ड़मिय कंटेंट बच्चे का बहुत कम है और यहां पर एक्टेंगे इंडिमिक बहुत जादा है अब यहाँ पर बच्छे की स्लेबस बहुत बड़ी प्रॉलम है स्लेबस बहुत वास्थ होता है दोसी चीज होती है एलेमंट्वेल की पढ़ाई के साथ से बच्चे का बैक लोग compile होता जाता है, backlog pile up होता जाता है बच्चे का और बच्चे का backlog pile up हो जाता है तो उसके लिए अपने आपको manage करना बहुत मुश्किल हो जाता है, थर्ड चीज है, revision के लिए बिल्कुल समय नहीं मिलता, बच्चे को revision के लिए बिल्कुल समय नहीं मिलता, तो यह सारी problems होती है, ज यह वाला जो phase होता है, यह बच्चे के लिए बड़ा critical होता है, जो बच्चा 11 में starting कर रहा होता है, उसके लिए बड़ा के साथ, इस time period को एक बहुत effective तरीकिसा हम यूज कर सकते हैं, जो बच्चे भी 9th में बढ़ रहे हैं specially, जो बच्चे भी 9th में पढ़ रहे हैं, उनके लिए प्लान है, और हम ने बच्चों के साथ शेर किया, बच्चों को भी काफी अच्छा लगा, तो मुझे लगा एक पर प हम बच्चे की 9th को ओवर कर दे, 9th class को हम यहीं पर ओवर करते हैं, तो यहां पर जहां मार्च में 9th class ओवर होड़ी थी, वहां पर हम इसको जन्वरी को ओवर कर दे, और यहीं पर हम उसकी 10th class को स्टार्ट कर दे, 10th को स्टार्ट कर दे, 10th को स्टार्ट करके हम मार्च 2003 तक बच्चे को टेंथ कराते हैं यानि कि दो मेने में एक्षिलेटर प्रोग्राम की तुरू बच्चे की टेंथ कराते हैं और अभी फोकस हम करते हैं PCMB के पर Physics, Chemistry, Max और बायो के पर फोकस करते हैं जिसमा हम उसको टेंथ का एक Basics करवा दे और जब यहां पर बच्चा और अपरेल नंई हमें दुबारा जउन करा है जब यहां पर बच्चा में हमें यास जब यहां पर बच्चा में अपरेल दोजार देबिस में आपेस जॉइन करेगा और टेखनिकली बच्चे की टेंथ स्टार्ट होनी चाहिए थी यहाए पर बच्चे की 10 अनल को जो रही है इस से में बच्चे की 11th लास को स्टार्ट कर दें कुछ हमने दो मेरे में बच्चे का physics chemistry max भाई हो तो यहीं करा दिया है अब अगर हम यहां पर 11th start कर देते हैं और यहां पर 11th start करने के बाद करीब करीब December 2023 तक यानि कि December 2023 तक हम बच्चे की 11 चलाते हैं और इसमें 70% syllabus बच्चे का पूरा कर लेते हैं तो 70% अगर 11th का syllabus 10th में पूरा कर लिया तो यह एक बहुत बड़ा stepping stone हो जाएगा बच्चे के लिए because वो जब 11th में enter करेगा और उसकी जो बाकी peer group जो सीधे 11th में enter करेंगे उसकी comparison में इस बच्चे ने 70% order 11th का syllabus पूरा किया है obviously आपका बड़ा question आएगा 10th में board का क्या होगा NTSC का क्या होगा ओलंपियाट सक्क्या होगा देखिए हमने April से लेकर December तक बच्चे को 10th ना पढ़ा के 11th पढ़ाया है और उससे पहले हमने जब वो 9th के end में था हमने 10th के फिजिस के में सी मैक्स बायो का एक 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 पढ़ा दिया गया है और यहां पर भी हम जब शुरुआत कर रहे हैं तो 9th 10th के basics को cover करते में चल रहे हैं तो December में खतब होने के बाद भी हमारे पाद January और February के दो मेने बचते हैं जिसमें हम बच्चे को 10th बोर्ड का revision करा सकते हैं 10th बोर्ड का revision हम यहां पर वापिस करा सकते हैं तो यह कैसा phase होगा जिसमें बच्चे को जो 10th का लीनियन टाइंट बच्चा बोर्ड पर रहा है high school की studies कर रहा है वहाँ पर हमने इसको थोड़ा सा stretch करके उसका 11th का 70% syllabus पुड़ा करा दिया अब देखिए इसकी सबसे खास बात क्या होती है जब बच्चा actually 11th में आता है अप्रिल 2014 में बच्चे 11 आता है जब बच्चा वाला बच्चा आएगा बहुत फरेश स्टार्ट करेगा लेकिन आप जी से-णी से यहां से आते कि एक डिस्टेंस जो आपको दो साल में चल रहे है और आपको दो साल में चलनी थी थी वहाँ प इसी X को हम 3 साल में चल रहे है, इसका डिफरेंस का हुझा है, 10th में ही बच्चा X by 3 distance, करीब करीब 30% जो distance है, वो हम 10th में ही चल चुके होंगे, यानि कि हमें बाकी 2 साल में चलने के लिए सिर्फ 2 X by 3 distance चलना है, यानि कि जो बच्चा जब 11th में जाएगा, तो already 70% सलिबस करने का, और 11th में वो 12th शुरू कर देगा, उसका बढ़ बना advantage ही होगा, कि जब वो 12th में आएगा, तो जहां बाकी बच्चे 12th कर रहे होंगे, वो 12th का already 60-70% सलिबस कर चुका होगा, और 12th के starting में से लेके 3 मेने में उसका 12th का सलिबस पूरा हो जाएगा, यानि कि हम बात कर रहे हैं, यानि कि हम बात कर रहे हैं, जुलाई दोजार पत्चीस में, जुलाई दोजार पत्चीस में, बच्चे का सलिबस पूरा हो चुका होगा, 11th प्लस 12 का सलिबस पूरा हो चुका होगा, जहां पर जो बाकी बच्चे नॉर्मल तरीक से पढ़ रहे हैं, वो अभी यहां पर सिर्फ स्टार्टिंग कर रहे होंगे, क्योंकि उनको एक्जाम देना है मार्स दोजार शब्रीश में, लेकिन आप जुलाई दोजार पत्रीश में, इसका बहुत बड़ा इड्वांटेज जो आपको मिलेगा, वो मिलेगा बैकलोग्स में, क्योंकि अगर आप J-I-I-E-T की तैयारी कर रहे हो, तो ऐसा होई नहीं सकता है कि आपके बैकलोग्स नहीं हो, कोई न यह कभी ने-कभी आप बीमार हुए होगे, कभी ने-कभी आप किसी टीजर का आपको कुछ समझ में नहीं आया होगा, कभी ने-कभी नहीं होंगे लेकिन अगर आप नॉर्मली स्टड़ी कर रहे होते हैं तो आपको बैकलोग को कंप्लीट करने गांगा विकुल मौका नहीं मिलता है लेकिन यहां पर आपको बैकलोग को कंप्लीट कर देगा मौका मिलेगा प्रिकूछ आप जुलाई जिसे बहुत से बच्चे आते हैं, से आमें साइट का फोर्म बढ़ना है, आपको NDE की तैयारी करना ही है, आपको CUT के एक्जाम देना है, आप यह सब इस समय कर सकते हैं, लेकिन आपकी प्लानिंग, आपकी जो तैयारी है, वो नाइन क्लास से स्टाट हो रिची है, अगर उसके बात बैकलोग होता है, और बहुत होता है, बहुत सारे बच्चे ऐसा होता है, वो Chung Ka Conservation मानना करें गया, या या हम की बात करें, तो कभी पूरा का पूरा organics चला जाता है और अगर mathematics आधे ही बात करें तो अगर कभी पूरा का け accession आपकेश चला जाता है और आप आप नॉर्मल टाइम में आप कभी भी अपना बैकलोग नहीं कर सकते हैं बिकोज नॉर्मल टाइम में छे घंटे की क्लास के बाद छे घंटे पढ़ना बहुत जरूरी है और उसके बाद आपके पास ये टाइम नहीं वसता कि आपका कोई पुराना चप्टर को अब उठा ले और ये पुराना चप्टर तब ही उठा सकते हैं जब आप अपने स्लेबस को एक्जाम के at least 6 मेने पहले cover कर सके हैं या 4 मेने पहले cover कर सके हैं तभी आपके पास sufficient time होगा तभी आप की कर सकते हैं अब इसके लिए हम क्या करने वाले हैं जो हमारे के बच्चे उनके लिए क्या करने वाले हम लोग January 2023 में एन बच्चों का एक्जाम लेने वाले मैं यहाँ पर बात कर रहा हूं सिरफ class 9 के बच्चों की जो उस्वने पढ रहे हैं इनका 2 सी लेके 15 जन्वरी के लिए में एक्जाम लेने वाले हैं और इस एक्जाम की पर्फोर्मेंस की बैसे हमने एक मिनिमम क्राइटरिया डिसाइट किया हुआ है 18 जनवरी से 18 जनवरी 2023 से हम इनका 10 का एडवांस बैच शुरू कर देंगे यह आपके लिए बहुत समयना जोड़ी 10 का एडवांस बैच शुरू कर देंगे और इसमें हम तक आते आते आपका 70% of the class 11th हो चुका होगा और जनवरी फैब्रेरी यह दो मेने ऐसे हैं जहां पर हम आपको सिर्फ 10th board की तयारी करवाएंगे तो आपने 70% सिर्फ 10th 11th का 10th में कर लिया साथ में आपने बूर की भी तैयारी कर लिए इससे बढ़िया कोई solution हो सकता है आपके लिए यह सब करने के बावजूर आप देखिए आप अपने प्रियर गुप से कितना आगे निकल के जहां आपका प्रियर गुप से कितना आग कर रहे होंगे तो आपको पीशिशी समय नहीं पढ़ाईगी समय इससे माँ आपका जो एक्सपोजर होगा वो यसिशी समय प्रियर दीदिजन आपको पढ़ा रही होगी तो वह नर्म को उसे लेवल पर समझा होगी तो एक बैसिकली आपका एक अलग ही और बिदेगी आप इस प्लानिंग से जो अधिस्ट मिलेगा यह आपके लिए बहुत बड़ा गेंचेंजर होगा यह आपको बहुत बड़ा कॉंपिटिटिव एडवांटेज देगा अपने पियर गूप की को अपको इसके बारे में और को जानना है तो आप यहां पर आके मिल सकते हैं के साथ लिया गया था बच्चों को उसका फीडवा आया था इसरमें ऐसे प्रोग्राम की जुरू हो थे विगा अभी हम देख रहे हैं जो बच्चे 12 में उनके अभी तक स्लेबस पूरे नहीं हो पाया उनके जन्वरी में जेही में की डेट आचुकी बोड की डेट आचुक है और बच्चों को बोड में सब्जेक्टिव प्रक्री कर नहीं है लेकिन 11-12 तो बच्चे आप्जेटिव तरीके से परता आयते लिखने के भी प्रक्रीस नहीं कर रहते है तो बच्चा बड़ा पॉजल रप हो जाता है बिको उसका स्लेबसी टाइम पर कंप्रीट नहीं ह दीरे दीरे करेंगे, शांती से करेंगे, और टाइम से पहले करेंगे, और यही इसका USB है, अगर आपको यही और नीट करना है, आपका स्लेबस टाइम पर हो जाना है, टाइम से पहले हो जाना चाहिए, and that should leave an ample of time for the revision, so that's all, if you have any questions, please do ask, thank you.